नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों H S S C C E T भर्ती के बारे में एक और नई खबर आई है, जिसका आपको फ़िलहाल बेसब्री से इंतज़ार है। आंसर की आंसर की के बारे में चेयरमैन साहब का एक बयान आया है। कब आपकी आंसर की आएगी, किस तरीके से आएगी, क्या प्रोसेस रहेगा, यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, जितने भी साथी इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल सके। और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं क्या नई खबर आई है। देखो, यहाँ पे पहले तो क्या बताया गया है, ग्रुप सी की भर्ती में सामाजिक आर्थिक आधार के अंकों का दो बार मिलेगा लाभ। यहाँ पे तो ये दे रखा है कि सीईटी में अभी पाँच परसेंट और मेन एग्ज़ाम होगा उसमें ढाई परसेंट ये जो है रिजर्वेशन मिलने वाली है। बाकी मेन चीज़ जो हमारी है क्या है, जिसका भी जिसके लिए वीडियो बना रखी है, आप जिसके लिए आए हो क्या है, जल्द जारी होगी आंसर की, फिर मांगे जाएंगे ऑब्जेक्शन। एनटीए जल्द सीईटी की आंसर की जारी कर सकती है, इस सप्ताह में कभी भी जारी किए जाने की संभावना है। आंसर की जारी होने के बाद परीक्षार्थियों से ऑब्जेक्शन मांगे जाएंगे। haryana कर्मचारी चयन आयोग के चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी का कहना है कि अभी तक आयोग के पास किसी परीक्षार्थी ने किसी तरह की शिकायत नहीं की है कि तकनीकी कारणों से उसका पेपर नहीं हो पाया है। यदि कोई परीक्षार्थी ऐसा करता है तो उसकी जानकारी सीधी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को भेज दी जाएगी। तो यहाँ पे यही बताया गया है कि आपके आंसर की है वो इसी सप्ताह में, यानी कि आने वाले ती-, दो या तीन या चार दिन के अंदर आपको आंसर की देखने को मिल सकती है। उसके बाद जो है ऑब्जेक्शन मांगे जाएंगे। ऑब्जेक्शन का प्रोसेस आपको पता ही है, आपके बार ऐसा रहेगा कि यदि आप ऑब्जेक्शन लगाते हो तो पर क्वेश्चन के हिसाब से पचास रुपये पे करने पड़ेंगे। और यदि जो आपका ऑब्जेक्शन है सही रहेगा, यानी कि कुछ गलती मिलेगी उसमें, तो आपके पचास रुपये वो रिफ़ंड कर दिए जाएंगे। और यदि आपका ऑब्जेक्शन गलत हुआ तो ये है वापस नहीं मिलेंगे। तो ये एक प्रोसेस में बदलाव किया गया है। आपकी इसके बारे में क्या राय है, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। क्या ये सही है या गलत है? आंसर की जो ऑब्जेक्शन है वो फ्री होना चाहिए या इसमें पेड होना चाहिए, आप ज़रूर कमेंट करके बताएं। आपने ये वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।